हाई फ्रेंज मैं हूँ आपके साथ यास्पीन बॉलिवुड के संजु बाबा यानि के संजेदत इंडस्ट्री का एक बड़ा नाम है उन्होंने अपने करियर में एक से बढ़कर एक फिल्मे की हैं लेकिन फिल्मों से जादा उनकी परसनल लाइफ ही हमेशा खबरों में हेडलाइन बनी रही नशे की लच से लेकर जेल जाने तक उनकी इस विवादित जिंदगी में उनकी लव लाइफ और शादी भी शामिल है दोस्तों इस बात से तो सभी वाकिफ है कि मान्या दर्ज संजे की तीसरी पत्नी है लेकिन जनाव उनकी पहली पत्नी रिचा शर्मा से उनका तलाग क्यों हुआ ये बात शायद ही कोई जानता होगा आपको बताते चले कि रिचा शर्मा अपने प्रोफेशन से ही आक्टरस थी शादी की शुरुवाती दौर में दोनों के बीच सब कुछ ठीक चल रहा था लेकिन फिर अचानक रिचा की तबित खराब होने लगी और उनके ब्रेन ट्यूमर होने की खबरे आई इसके बाद उन्हें ट्रीटमेंट के लिए अमेरिका जाना पड़ा लेकिन किसे पता था कि उनके अमेरिका जाते ही उनकी जिन्दगी में तबाही मत जाएगी बताने कि रिचा की गैर मौझूद्गी में संजय और माधुरी के बीच प्यार की खबरे आने लगी बताया जाता है कि दोनों की नजदीकिया इतनी बढ़ गई थी कि मीडिया और फैंस में ये अफवा फैल गई थी कि संजय और माधुरी शादी करने जा रहे हैं वही जब ऐसी खबरों की भनक रिचा के कानों तक पहुँची तो वो अपना इलाज छोड़ भारत लोटाई हाला कि ऐसी खबरे सुनने के बाद भी उन्होंने अपने और संजय के बीच रिच्टे को ठीक करना चाहा तब ही रुबारा उनकी ब्रेन ट्यूमर की शिकायत आई जिसके चलते उन्हें वापस अमेरिका जाना पड़ा उसके बाद तो फिर दोनों का रिष्टा पूरी तरह से बदर चुका था और आखिर में दोनों का तलाग हो गया मामला संजय तक ही सिमित नहीं रहा विवाद तो तब बढ़ा जब संजय की साली इस मामले में कूद पड़ी उन्होंने मादूरी पर सवाल उठाया कि दोनों के बीच सला की असली वज़ा तो मादूरी है वहीं दूसी तरफ संजे का कहना था कि इसकी असली वज़ा रिचा का परिवार है और उनकी साली एना है संजे का कहना था दिक्कत मेरे और रिचा के बीच थी, हम मिलकर देख लेते, अगर किसी को जुकना पड़ता तो हम जुक जाते लेकिन एना हमारे बीच बोलने वाली कोई नहीं होती थी वेल तो क्या सच है और क्या जोट इसका खुलासा तो नहीं हुआ लेकिन साल 1997 में बिमारी के चलते रिचा ने दुनिया को अलविदा जरूर कह दिया और उनकी जिन्दगी के किताब के पन्ने वहीं तक सिमित रहे गए वेल तो ये बात थोई संजे की लेकिन इसी तरह की स्टोरीज को जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहे हैं